दोस्तों बात करेंगे आज, देखिएगा अगर आप इस तरीके की लॉस रिकवरी करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे TELEGRAM CHANNEL को, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। फ्री चैनल है, जाके ज्वाइन करिएगा अगर आप कल करना चाहते हैं अपनी लॉस रिकवरी। तो यहाँ पे आपको पता है मल्टीपल इवेंट होते हैं, लेकिन मैं आपको वो इवेंट बताऊंगा जो एग्जैक्टली देखिएगा मार्केट को ट्रिगर करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे अगला हफ्ता बहुत बिजी रहने वाला है, मिस एंड हिट वाला ये हफ्ता रहेगा फिन निफ्टी में भी और बैंक निफ्टी निफ्टी में भी। दो दिन में देखिएगा फिन निफ्टी की जो एक्सपायरी होगी वो आपको एक ट्रेलर देगी और पिक्चर बनाएगी कौन सी, आपकी निफ्टी Nifty Bank एक्सपायरी। क्यों? मल्टीपल इवेंट, मैंने आपको क्या बताया, मल्टीपल इवेंट, मिस करे हिट करे, मिस करे हिट करे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले मैं मिस हिट क्यों कह रहा हूं, कल से शुरू हो जाएगा। नॉर्मली देखिएगा कल से एक पोल्स आना शुरू हो जाएंगे, एक एक्सपेक्टेशन आना शुरू हो जाएगा कि यहाँ पे 80% क्या जनता चाह रही है, 20% क्या चाह रही है, 70% क्या चाह रही है, इस तरीके का। फिर जो स्टेटमेंट ऑफ द आरबीआई है ये बहुत मायने रखेगा। पहला इवेंट जो बनेगा, जो बड़ा इवेंट है, वो है रेट डिसीजन, कि जहाँ पे यूके नहीं रुक रहा, जहाँ पे यूरोजोन नहीं रुक रहा, जहाँ पे यूएस नहीं रुक रहा, आप 2-3 महीने पहले ही रुक चुके हो, आप 2-3 महीने पहले ही रुक चुके हो, आप जवाब कैसे दोगे? आपकी करेंसी डेप्रिशिएट हो रही है, फर्स्ट थिंग। आपका इन्फ्लेशन का डेटा बढ़ के आने वाला है, सेकंड थिंग, आपका जो डेफिसिट होगा करेंसी की वजह से उसका क्या जवाब दोगे? तो ये चीज़ें जब आरबीआई आंसर कर रहा होगा तो आप समझ लीजिए बैंक निफ्टी एकदम देखिएगा जैसे आपको लास्ट शॉक्स दिए हैं, लास्ट पर्टिकुलर एक्सपायरी पे काफ़ी शॉकिंग वेव्स बने बहुत लोगों का, देखिएगा पारा हाई और लो हुआ, वैसा ही कुछ देखने को मिलेगा। तो पहले तो 8 अगस्त से 10 अगस्त तक देखिएगा ये मीटिंग चलेगी। 10 को आपको देखिएगा 10 बजे यहाँ पे पता चलेगा कि ये जो रेट है इसमें क्या अचानक से कोई शॉक आ सकता है कि नॉर्मली ये रेट बना रहेगा, स्टेटमेंट को लेकर शॉक आएगा। तो ये बहुत बड़ा इवेंट है जिस पे आपको फोकस करना है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं दूसरी दूसरा आपको पता है सबसे सारी जड़ क्या है, अमेरिका चलता किसके दम पे, इस पर्टिकुलर डेटा के दम पे। ये डेटा कैसा आ रहा है कैसा नहीं आ रहा, ये सब कुछ डिसाइड करता है। और आपको पता है ये मोस्ट अवेटेड डेटा होता है जब अमेरिका के बाजार में कम से कम 600-800 पॉइंट का डाउनफॉल या अपफॉल देखने को मिलता है, मतलब अप ट्रेंड देखने को मिलता है। अब आप देखिएगा यहाँ पे जितने भी पार्टिसिपेंट हैं वो देखिएगा यहाँ पे क्यों ले रहे हैं, यूएस इन्फ्लेशन के नंबर कैसे आएंगे, ये उसी दिन आने हैं जिस दिन आपका यहाँ पे आरबीआई का मीटिंग होगा। अब आप ये समझ लीजिए कल से इसके क्या आने लगेंगे, पोल्स आने लगेंगे कि क्या कितना एक्सपेक्टेशन है। पिछली बार तो काफ़ी ज़्यादा चले गए थे, 3% पे भी चले गए, तब भी देखिएगा फेड के जितने भी ऑफिशियल हैं वो कह रहे हैं अभी भी इट इज़ टू हाई, क्या कह रहे हैं, अभी भी इट इज़ टू हाई। तो कहीं गलती से ये जो मोमेंटम ब्रेक हुआ, यानी कि लगातार गिर ही रहा, 5 गिरा, फिर 4 हुआ, फिर 3 हुआ, ये लगातार गिर ही रहा है। लेकिन अगर 3.2 आ गया इस बार, 3.1 आ गया, गलती से भी आ गया, तो आप ये समझ लीजिएगा फेड इसको बर्दाश्त नहीं करेगा, तुरंत एक्टिवली उनके सारे ऑफिशियल स्टेटमेंट देंगे जो मार्केट को रिएक्ट करेगा। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे बहुत बड़ी बातें हैं जो आपको समझनी होंगी कि यहाँ पे एक्चुअल में ये जो चीज़ें हैं ये इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि एक भी इवेंट देखेगा दिक्कत करेगा तो आपको पूरी तरीके से दिक्कत होगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स से बहुत बड़ा डेटा आना है, जापान देखिएगा बहुत बड़ा डेटा देगा, जापान मार्केट को बहुत सुबह गिराता उठाता है, ये कल ही आपको देखने को मिलेगा। फिर चाइना का फॉरेक्स डेटा आएगा जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बैंकों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। फिर थर्सडे को जो डेटा आएगा वो आपको पता है बहुत बड़ा डेटा है। इसके अलावा बैलेंस ऑफ ट्रेड का डेटा ट्यूसडे को, ये सारे तो इम्पैक्ट करते ही रहेंगे, लेकिन ये डेटा, ये जो चाइना का और जापान का डेटा है जो मॉर्निंग में आता है जब लाइव मार्केट ऑन होता है, इस पे आपको मेन फोकस करना है, अदरवाइज आप बैकफुट पे आ जाओगे। क्या हो जाएगा, बैकफुट पे आ जाओगे। और इसके बाद आपका खुद का डेटा, आपका इंडिया इन्फ्लेशन रेट का डेटा, इसके भी पोल्स आना शुरू हो जाएंगे और इसके पोल्स ये बता रहे हैं कि ये इस बार बढ़ के आएगा। ये इस बार देखिएगा 4.81 आ सकता है, पिछली बार कितना आया है ये आप जानते ही हो, तो 4.81 आने की उम्मीद है। तो अगर 4.81 या फिर देखिएगा 5% के आसपास आ जाता है डेटा, तो ये आरबीआई के लिए बहुत शॉकिंग बात होगी। तो ये मल्टीपल इवेंट है जिस पे आपको फोकस करना है और आप इनमें से किसी भी इवेंट को मिस मत करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करके अप्रिशिएट करिए। Thank you so much.